नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे इस नए वीडियो में। तेरह नवंबर को विधानसभा का चुनाव है झारखंड में, साथ ही साथ तेरह नवंबर को ही उत्तर प्रदेश में नौ सीटों पर विधानसभा के लिए उपचुनाव होने जा रहा है। महाराष्ट्र की बात करूं तो महाराष्ट्र में बीस नवंबर को विधानसभा का चुनाव होने जा रहा है और नतीजे आएंगे तेईस नवंबर को। इस बीच बसपा सुप्रीमो बहुत ज़्यादा सक्रिय हो चुके हैं। बीएसपी सुप्रीमो ने जहां उत्तर प्रदेश उपचुनाव में दमखम दिखाना शुरू कर दिया है, वहीं अब बिहार झारखंड को लेकर एक सुखद तस्वीर, खुशखबरी सामने आ रही है। झारखंड की बात करने से पहले हम बिहार की बात करेंगे। खुशखबरी से इस वीडियो की हम शुरुआत करना चाहते हैं। खबर यह है कि बिहार में मायावती जी ने बड़ा खेला कर दिया है। वहां एक सीट है रामगढ़। रामगढ़ में राजद और भाजपा के राजपूत के मुकाबले बसपा के यादव उम्मीदवार की चर्चा तेज हो गई है। कहा जा रहा है जो समीकरण रामगढ़ का है, क्योंकि यहां पर यादव बहुल्य सीट है, इसलिए मायावती जी ने यहां पर आ, कहा जा रहा है आरजेडी और जेडीयू का, बीजेपी का जो खेला है खराब कर दिया है। तो बिहार की चार सीटों पर उपचुनाव होना है, जिसमें रामगढ़ की सीट पर बसपा की एंट्री से मुकाबला दिलचस्प हो गया है। आरजेडी और बीजेपी के राजपूत प्रत्याशियों के बीच बसपा ने यादव प्रत्याशी को मैदान में उतारा है। इस सीट पर आरजेडी के सुधाकर सिंह छह बार के विधायक रह चुके हैं। तो मायावती जी ने दो राजपूतों के बीच यादव कैंडिडेट को उतारा है। रामगढ़ से महागठबंधन समर्थित आरजेडी प्रत्याशी अजीत कुमार सिंह मैदान में हैं। आपको बता दें, ये आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह के बेटे हैं। बिहार की रामगढ़ सीट को लेकर बसपा के तमाम जो समर्थक हैं वो पॉजिटिव लग रहे हैं कि भाई जिस तरह का समीकरण यहां पर है, बसपा ने जिस तरीके से इस सीट को चूज किया है, उससे यहां पर बसपा का जो पलड़ा है भारी है। क्योंकि देखिए आरजेडी जो है लालू प्रसाद यादव जी की पार्टी है, कायदे से तो उन्हें यादव उम्मीदवार यहां देना चाहिए था, लेकिन यादव उम्मीदवार नहीं देके राजपूत उम्मीदवार दिया गया। ये बहुत बड़ी गलती हो गई और बीजेपी ने यहां से बहुत बड़ी गलती की है। तो ये जो गलती हुई है उसे कहा जा रहा है यादव समाज यहां पर नाराज है। अगर वो बसपा की तरफ आता है तो यहां पर बसपा की बल्ले बल्ले होगी। अब हम बात करेंगे झारखंड की। दोस्तों झारखंड को लेकर बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि झारखंड में बसपा ने चौबीस प्रत्याशियों की सूची जारी कर दी है। तो न सिर्फ उत्तर प्रदेश उपचुनाव बल्कि बिहार के उपचुनाव से होते हुए झारखंड पहुंच चुकी है बसपा, और महाराष्ट्र में तो पूरे दमखम के साथ चुनाव लड़ेगी, क्योंकि माना जा रहा है कि आकाश आनंद को वहां पर बड़े लेवल पर एक्टिव किया जाएगा।
पहले खबर आई थी कि आकाश आनंद वहां पर चुनाव प्रचार नहीं करेंगे, लेकिन अब रणनीति बन रही है कि आकाश आनंद वहां बड़ी भूमिका निभाएंगे। तो चलिए आपको बताते हैं कि झारखंड में किन किन सीटों पर बसपा ने अपने उम्मीदवार उतारे हैं। आपको बता दें बसपा यहां पर अकेले ही चुनाव लड़ रही है। और आपको बता दें कि हरियाणा चुनाव से सबक लेते हुए बसपा सुप्रीमो ने यह ऐलान किया था कि अब किसी से कोई भी गठबंधन नहीं होगा, अकेले ही चुनाव लड़ेंगे। तो महाराष्ट्र में भी संभावना है अकेले चुनाव लड़ा जाए, और झारखंड में तो वो अकेले कूद पड़ी है, और उपचुनाव में भी अकेले बसपा किस्मत आजमा रही है। तो चलिए हम जो सूची आई है उसे आप तक साझा करना चाहते हैं, कहां से कौन-कौन से प्रत्याशी बनाए गए हैं मैं आपको बताना चाहता हूं। तो ध्यान से ध्यान से नोट करिएगा, एक एक सीट पे हम बात करेंगे। जामताड़ा, जामताड़ा से बताएंगे आपको, जामताड़ा से तरुण गुप्ता, जामताड़ा से तरुण गुप्ता को बसपा ने अपना उम्मीदवार बनाया है। अगली सीट है मधुपुर। मधुपुर की बात करें तो यहाँ से मुस्लिम चेहरे को, मुस्लिम चेहरे को मौका दिया है मायावती जी ने। मधुपुर से जियाउल हक को मैदान में उतारा गया है। एक सीट है देवघर, काफ़ी प्रसिद्ध सीट है ये। देवघर की बात करूं तो यहाँ से ज्ञान रंजन को, बहुजन समाज पार्टी ने ज्ञान रंजन को यहाँ से अपना उम्मीदवार बना दिया है। बरकट्टा एक सीट है, बरकट्टा से सरयू प्रसाद को मायावती जी ने अपना उम्मीदवार घोषित किया है। एक सीट है रामगढ़। रामगढ़ की अगर हम बात करें तो रामगढ़ से बिन्नू कुमार महतो, रामगढ़ से बिन्नू कुमार महतो को उम्मीदवार बनाया गया है। बोकारो से अगर मैं बात करूं, बोकारो से बात करूं तो राजेश कुमार महतो, बोकारो से ध्यान रखिएगा राजेश कुमार महतो को उम्मीदवार बनाया गया है। निरसा से यहाँ वकील बावरी को, निरसा से, निरसा एक सीट है, यहाँ से वकील बावरी को मैदान में उतारा गया है। धनबाद से बात करें तो श्रीमती अनवरी खातून, मुस्लिम चेहरा, अनवरी खाती खातून जी धनबाद से किस्मत आजमा रही हैं। टुंडी से मोतीलाल किस्कू, टुंडी विधानसभा सीट से मोतीलाल किस्कू को मैदान में उतारा गया है। बहरागोड़ा से सनत कुमार महतो को बसपा ने अपना उम्मीदवार बनाया है। जमशेदपुर पश्चिमी, यहाँ से वृंदावन दास को बसपा ने अपना उम्मीदवार बना दिया है। ईचागढ़ एक सीट है ईचागढ़, ईचागढ़ से कल्याण चंद्र सिंह को मैदान में उतारा गया है। सरायकेला से रविंद्र उरांव को मैदान में उतारा गया है। वहीं अगर मैं चाईबासा की बात करूं तो चाईबासा से तुरी सुंडी, चाईबासा से तुरी सुंडी को मैदान में उतारा गया है। मनोहर से बात करूं तो परदेसी लाल मुंडा को मैदान में उतारा गया है। सिसई से बंदे कुमार तिर्की को बसपा ने अपना प्रत्याशी घोषित किया है। सिमडेगा एक सीट है, सिमडेगा से अनुज कुंडेश्वरी को मैदान में उतारा गया है। कोलेवीरा से शिवराज बड़ाइक, कोलेवीरा एक सीट है, वहां से शिवराज बड़ाइक को मैदान में उतारा गया है। एक सीट है मनिका, मनिका से आशीष सिंह को, मनिका से आशीष सिंह को मैदान में उतारा गया है। पांकी से जितेंद्र पासवान को यहाँ उम्मीदवार बनाया गया है। विश्रामपुर से राजेश मेहता को मैदान में उतारा गया है। गढ़वा से अजय कुमार चौधरी को मैदान में उतारा गया है। और भगवानपुर, आखिर में एक सीट है भगवानपुर, भगवानपुर से पंकज कुमार को बसपा ने अपना उम्मीदवार बना दिया है। तो जो लोग भ्रम फैला रहे थे कि बसपा को नेता नहीं मिल रहे हैं, चुनाव लड़ने के लिए कोई पूछता नहीं है और बसपा में कौन जाएगा, यहाँ देखिए लाइन लगी है। अभी मैंने बहुत सारे लोगों से चर्चा भी की, बात भी की, भाई झारखंड में इनका क्या है। तो झारखंड चाहे बिहार हो चाहे उत्तर प्रदेश हो, बसपा का हर जगह वैसे ही मामला है। मैंने आपको कई बार बताया है कि बसपा का हर प्रदेश में अपना वोट बैंक है, कहीं दो परसेंट, कहीं चार परसेंट, कहीं छः परसेंट। तो पूरे देश भर के अलग-अलग राज्यों में बसपा का अपना वोट बैंक है और इसीलिए मायावती जी सबसे बड़ी नेता हैं, सबसे बड़ी लीडर हैं। आपने देखा होगा लोकसभा के चुनाव में भी कई प्रदेशों में अपने उम्मीदवार बसपा ने उतारा था, हालांकि सफलता नहीं मिली, लेकिन सफलता नहीं मिली उसके बावजूद पार्टी ने हिम्मत नहीं हारी, तो ये बहुत बड़ी जीत है अपने आप में। अब ये नहीं कि आप हार जाइए तो उम्मीदवारी ना उतारिए, बैठ जाइए टेंशन में। मायावती जी हार से भी सबक लेती हैं, हार से भी सीख लेती हैं। तभी तो देखिए बिहार में भी बसपा अपने प्रत्याशी उतार रही है और जो बसपा उपचुनाव उत्तर प्रदेश में नहीं लड़ रही थी वो बिहार में उपचुनाव लड़ रही है। तो इससे एक पॉजिटिव संकेत मिल रहा है और माना जा रहा है कि मजबूती से महाराष्ट्र में भी चुनाव लड़ेगी बसपा, दिल्ली में भी चुनाव लड़ेगी और उत्तर प्रदेश में तो सत्ता का सेमीफाइनल ही माना जा रहा है। तो बसपा एक बार फिर से एक्टिव हो चली है, बहन जी भी एक्टिव हो चली हैं, आकाश आनंद को एक्टिव किया जा रहा है। वो महाराष्ट्र से पहले माना जा रहा है उत्तर प्रदेश के उपचुनाव में एक्टिव होंगे, क्योंकि उत्तर प्रदेश का जो उपचुनाव है वो बहुत महत्वपूर्ण है, सत्ता का सेमीफाइनल इसे माना जा रहा है। तेरह नवंबर को यहाँ पर चुनाव है और नतीजे आएंगे तेईस नवंबर को। हालांकि ये जो गैप है इसको लेकर चुनाव आयोग के सामने भी कई सवाल, शिकायत गई है कि भाई ये जो गैप क्यों रख रहे हो, तेरह को चुनाव हो रहा है तो आप पंद्रह को वोटिंग कराओ, एक दिन के बाद वोटिंग कराओ, ये रखने की क्या ज़रूरत है मशीनों को। हालांकि देखते हैं आयोग कब तक ये शिकायत सुनता है। बहरहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। बहन जी ने जिस तरीके से झारखंड में अपने उम्मीदवार उतारे, जिस तरीके से बिहार उपचुनाव में किस्मत आजमा रही बसपा, इसको लेकर आप लोग क्या सोचते हैं, आप लोग कितने पॉजिटिव हैं, प्रतिक्रिया दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।